So hi everyone, this is Jahbaz Tawfiq, first year MBBS silchar medical college. और आप लोगों का जो प्रोविजनल सिलेक्ट लिस्ट है neet 2023 Assam के काउंसलिंग का Round 1 का, वो आउट हो चुका है। मैं आपको overall cut off category wise बता ही चुका हूँ, general, EWS, SC, ST and OBC के लिए। पर अभी हम कॉलेज वाइज कट ऑफ की भी बात कर लेंगे क्योंकि uh, मैंने ये तैयार कर दिया है एंड uh, काफ़ी मेहनत लगा, पर I done it and आप लोगों के लिए मतलब लाइक uh, आप देख सकते हो अभी। So without any further ado let's begin. पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने कैसे निकाला था। आप देख सकते हो एक और चीज़ काफ़ी लाइक हाई गया है cut off. So like first आप बोल सकते हो कि लाइक फर्स्ट राउंड में कट ऑफ हाई गया है because because many of the candidates जो लोग मतलब लाइक ऑल इंडिया से जिनको कॉलेज ऑलरेडी मिल गया था उन लोगों में से काफ़ी ने पार्टिसिपेट किया है। जैसे आप देख सकते हो स्टेट रैंक 5, 9, 15, 22, 35, 37, 38। मैं तो लाइक ऑलमोस्ट रैंक 60 या 70 तक आपने मतलब आप बोल सकते हो स्टेट रैंक 60 तक जिन लोगों को लाइक 60 या 70 तक आप बोल सकते हो कि उन लोगों को अच्छा कॉलेज मिल गया था भाई ऑल इंडिया कोटा। सो वो लोग मतलब ऑल इंडिया कोटा से कॉलेज लेने का चांस ज़्यादा है, पर उन लोगों ने फिर से पार्टिसिपेट किया है Round 1 में, जिसकी वजह से Round 1 का कट ऑफ कुछ कॉलेजेस के लिए काफ़ी हाई गया है, आप बोल सकते हो लाइक टॉप के कॉलेजेस के लिए। जैसे कि अगर हम gmch की बात करें then gmch में अगर आप देख सकते हो gauhati medical college UR का जो लास्ट सीट है it is on 628 marks, 628 marks में गया है और स्टेट रैंक 103 आप बोल सकते हो। हाँ, एंड यहाँ यहाँ EWS लिखा है, पर ये यही है कि लाइक जो कैंडिडेट है उन्होंने लाइक EWS category में अप्लाई किया था, पर उनका जो सीट है वो अनरिजर्व कैटेगरी के अंडर ही, मतलब अनरिजर्व कैटेगरी के अंडर ही उन्हें सीट मिला है because of the marks, because marks high है इसीलिए कैटेगरी का कोई यूज़ नहीं हुआ, वो अनरिजर्व से ही डायरेक्टली सीट मिल गया। That is that is the thing, आप बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अगर हम बात करें Assam medical college की, then amch, हाँ amch का कट ऑफ उसके बाद है जनरल के लिए 609 गया है, लाइक काफ़ी काफ़ी हाई गया है, like comparison to other years, last year के कंपैरिजन में भी बहुत हाई गया है, 609 मार्क्स गया है। और Assam medical Assam medical college Dibrugarh, so last year के लाइक Round 1 के कंपैरिजन में भी हाई गया है, आप बोल सकते हो। लास्ट ईयर में भी Round 1 में uh, आप बोल सकते हो gmch का 615 मार्क्स गया था एंड uh, 615 या 613 मार्क्स गया था, और इस साल 628 आप देख सकते हो। पर बाकी लाइक राउंड्स में कम होंगे, सो वहाँ जाके हम कंपैरिजन करेंगे। और आप देख सकते हो मार्क्स अगर हम बोलना चाहूँ तो लाइक silchar medical college और जोरहाट मेडिकल कॉलेज दोनों का 594 गया है कट ऑफ। ये आप देख सकते हो 271 गया है state rank for JMCH and SMCH के लिए 272 गया है कट ऑफ। 594 SMC का कट ऑफ बहुत बहुत हाई गया है, लाइक लास्ट ईयर 565 मार्क्स था, 567 मार्क्स था Round 1 में 2022 में बोल रहा हूँ, और इस साल 594 ऑलमोस्ट 30 मार्क्स का इंक्रीज हो गया है, आप देख सकते हो। सो, अगर हम कट ऑफ की कट ऑफ देखना चाहें then let's see the cut off. उससे पहले लाइक uh, आप लोग आप लोगों में से बहुत लोगों को आज कॉलेज मिल गया है Round 1 में, सो कॉन्ग्रेचुलेशंस। एंड अगर आप बताना चाहें कि आपका कॉलेज कौन सा है then do let me know in the comment section, please बता दीजिए कमेंट्स में कि which college you have got. And अब क्या बताऊँ, it's all good and it's all good and well for you. बस अब रेडी हो जाओ लाइक कॉलेज जाने के लिए एंड एडमिशन लेने के लिए। जो रिपोर्टिंग है सेवन्थ और एट्थ को आप लोगों को करना है, डॉक्यूमेंट सारे रेडी करके रखो। और without any further ado let's begin, let's see the cut off.
अगर हम कट ऑफ देखना चाहें तो जनरल का कट ऑफ जो है आप देख सकते हो, मैंने सीक्वेंस वाइज लिखा है। gauhati medical college के लिए 628 मार्क्स, उसके बाद आसाम मेडिकल के लिए 609 मार्क्स, सिलचर के लिए 594, gmch के लिए भी सेम गया है 594, बहुत हाई है, बहुत लाइक काफ़ी हाई गया है Round 1 में। टीएमसीएच के लिए 584 मार्क्स देख सकते हो आप तेजपुर के लिए, उसके बाद बरपेटा के लिए 583, लखीमपुर के लिए 564, डिफू के लिए 563, इन दोनों का आसपास ही है, मतलब लाइक ऑलमोस्ट सेम ही रहता है इन दोनों का। धुबरी के लिए 556, नालबाड़ी, नालबाड़ी का, नालबाड़ी और नौगांव का हाई गया है, इन मतलब जितना हम लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं किया था उनमें हाई गया है नालबाड़ी और नौगांव का। आप देख सकते हो 559 एंड 557, नालबाड़ी का 557, नौगांव का 559, और इधर धुबरी का नालबाड़ी और नौगांव से भी कम गया है, 556 मार्क गया है। कोकराझार का सबसे लोएस्ट गया है सारे ही कैटेगरीज में, एक्सेप्ट EWS, कोकराझार का ही, कोकराझार मेडिकल कॉलेज का ही सबसे लो कट ऑफ गया है, 552 मार्क्स गया है, आप बोल सकते हो जनरल के लिए। तो लास्ट सीट Round 1 में 552 गया है और नेक्स्ट राउंड में भी और कम होगा, लाइक मतलब लाइक कट ऑफ कम होगा डेफिनेटली। अगर हम EWS की बात करें तो EWS में एक और चीज़ है कि लाइक ओनली 6 मेडिकल कॉलेज में EWS का रिजर्वेशन है, आप देख सकते हो। uh, आप GMC, AMC, SMC, JMC, TMC और बरपेटा में है। बाकी कॉलेजेस में EWS का रिजर्वेशन हटा दिया है, जो गवर्नमेंट ने रूल लाया था जिसकी वजह से अमेंडमेंट करके हटा दिया है। एंड अभी केस एक चल रहा है, पर फिर भी हम कुछ कमेंट नहीं कर सकते उसके बारे में, देखते हैं क्या होता है बाद में, पर अभी के लिए यही सिचुएशन है। और कट ऑफ भी बहुत हाई गया है, GMC के लिए 616 मार्क्स गया है, बोल सकते हो बहुत हाई है। लाइक अभी तो कट ऑफ 20-15 मार्क्स करके बढ़ रहा है हर साल, सो लाइक नेक्स्ट ईयर भी कट ऑफ हाई ही होगा, आप बोल सकते हो। कॉलेज 3 ऐड हुए थे इस साल, सबसे ज़्यादा ऐड हुए थे, फिर भी कट ऑफ हाई जा रहा है, आप बोल सकते हो, मतलब लाइक इट्स। और हाँ रिजर्वेशन भी है वो तो दूसरी बा, दूसरा बात है कि लाइक NRI का कोटा दिया गया है एंड सब कैटेगरीज में भी रिजर्वेशन में इंक्रीज किया गया है, जिसकी वजह से कट ऑफ डेफिनेटली हाई जाएगा। GMC के लिए 616 मार्क्स, AMC के लिए 596, SMC के लिए 580, GMC के लिए 574। GMC का कट ऑफ सरप्राइजिंगली AMC SMC से कम गया है। नॉर्मली SMC का कम जाता है JMC से, पर इधर EWS में आप देख सकते हो कि SMC का लाइक ज़्यादा गया है, 580 गया है, JMC का 574। इधर भी आप देख सकते हो कि लाइक 594, 94 दोनों का सेम गया है। नॉर्मली क्या होता है कि JMC का ज़्यादा रहता है, पर इस साल स्टूडेंट्स ने SMC ज़्यादा चूज ज़्यादा प्रेफर किया है जनरल एंड EWS स्टूडेंट्स ने, आप बोल सकते हो, maybe because it's an older college या कोई भी रीज़न हो सकता है। उसके बाद अगर हम देखें या मे बी लाइक आप बोल सकते हो कि दूसरे रीजन जैसे बाराक वैली से ज़्यादा स्टूडेंट्स को मे बी सिलेक्शन मिला है, जिसकी वजह से लाइक मतलब हाई मार्क्स मिला है, जिसकी वजह से सिलचर को चूज़ किया गया है। फैक्टर्स बहुत सारे हो सकते हैं, पर हम बाद में कभी एनालाइज करेंगे ये सब। TMCH के लिए आप देख सकते हो 568 गया है एंड FMCH के लिए भी सेम मार्क्स 568। सो ओवरऑल EWS का कट ऑफ हाई गया है बिकॉज 568 लास्ट कट ऑफ है। बिकॉज ऐसा नहीं है कि EWS का कट ऑफ जनरल से हाई चला गया, मतलब ऐसा कुछ हो गया, ये ऐसा है कि लाइक आप देख सकते हो कि FMCH में 583 गया है लास्ट कट ऑफ जनरल के लिए, और FMCH में ही 568 गया है EWS का cut off. So in comparison to same college आप बोल सकते हो कि जनरल से EWS का अभी भी कम है। पर अगर हम बोलना चाहें कि लाइक ओवरऑल कितना है ओवरऑल, बिकॉज अब ट्वेल्व कॉलेजेस है ना जनरल के लिए, लेकिन EWS के लिए अभी बस सिक्स मेडिकल कॉलेजेस है, इसीलिए ओवरऑल डेफिनेटली जनरल का कम गया है, फाइव फिफ्टी टू गया है, और EWS का आप देख सकते हो कि लाइक फाइव सिक्सटी एट गया है। सो, उसके बाद अगर हम बात करें ओबीसी एमओबीसी कैटेगरी की, ये मैं एनसीएल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, आप देख लेना एनसीएल कैटेगरी की। अभी सब कैटेगरीज के बारे में हम बाद में बात करेंगे, बिकॉज सब कैटेगरीज में लाइक बहुत सारे लाइक लाइक बहुत सारे सब कैटेगरीज है, इसीलिए हम बाद में बात करेंगे। एंड uh, अभी हम देखना चाहिए then will see that GMCH के लिए आप देख सकते हो 552 हाई गया है, ओबीसी एमओबीसी का कट ऑफ फाइव फिफ्टी टू गया है। AMCH के लिए five hundred eight which is okay, five hundred eight. SMCH के लिए काफ़ी है, five four eighty three marks गया है कट ऑफ। GMCH के लिए फोर नाइन्टी टू, gmch में इस बार gmch में हाई गया है, ओबीसी का कट ऑफ SMC से हाई गया है। टीएमसीएच के लिए फोर सेवेंटी नाइन, एफएमसीएच के लिए फोर सिक्सटी एट, लखीमपुर के लिए फाइव फोर सिक्सटी वन, डीफू के लिए फोर फिफ्टी फाइव, उसके बाद नालबाड़ी के लिए फोर फोर्टी नाइन और नौगांव के लिए फोर फिफ्टी टू। आप देख सकते हो नौगांव मेडिकल कॉलेज का कट ऑफ हाई जा रहा है, पहले भी इधर भी हाई गया था, फाइव फिफ्टी नाइन गया था जनरल में, एंड लाइक इधर भी हाई गया है, फोर फिफ्टी टू मार्क्स गया है लाइक ओबीसी कैटेगरी में। उसके बाद नालबाड़ी में नालबाड़ी का गया है फोर फोर्टी नाइन मार्क्स नालबाड़ी का। एंड उसके बाद आप देख सकते हो कि लाइक धुबड़ी का गया है, धुबड़ी का second second lowest cut off गया है। धुबड़ी लाइक लास्ट इस लास्ट ईयर ही एस्टैब्लिश हुआ था, पर फिर भी फोर फोर्टी थ्री मार्क्स गया है। उसके बाद कोकराझार का ही मतलब लाइक लोएस्ट कट ऑफ गया है फोर थर्टी सिक्स मार्क्स, आप देख लेना। उसके बाद अगर हम बात करना चाहें then we can talk about SC category. SC category के लिए एससी कैटेगरी का कट ऑफ नॉर्मली ओबीसी से ज़्यादा जाता है। सो एससी कैटेगरी के लिए आप देख सकते हो कि लाइक gmch में एससी कैटेगरी का फाइव सिक्सटी थ्री मार्क्स गया है विच इज़ हाई. एंड उसके बाद amch में फाइव ट्वेंटी वन मार्क्स गया है। उसके बाद एसएमसी, उसके बाद जोरहाट में गया है, जोरहाट में फाइव हंड्रेड फाइव मार्क्स, उसके बाद SMCH में। सो इधर नॉर्मल ट्रेंड फॉलो किया गया है, एसएमसी में फाइव हंड्रेड टू में भी हाँ काफ़ी क्लोज आ गया, आप देख सकते हो। लाइक एसएमसी और जीएमसी का मार्क अभी राइट now like एकदम क्लोज क्लोज चल रहा है, फाइव हंड्रेड फाइव एंड फाइव हंड्रेड टू। बाकी नेक्स्ट राउंड राउंड टू या मोपअप राउंड में क्या होता है, या मोपअप राउंड तो आप लोगों का नहीं है, राउंड टू या राउंड थ्री में क्या होता है कट ऑफ हम देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। टीएमसीएच में फोर नाइन्टी गया है, बारपेटा में फोर एटी थ्री, लखीमपुर में फोर सेवेंटी फाइव, डीफू मेडिकल कॉलेज में फोर सिक्सटी फाइव। उसके बाद अगर हम देखना चाहें, अगर हम नालबाड़ी मेडिकल कॉलेज की बात करें देन नालबाड़ी मेडिकल कॉलेज में आप देख सकते हो फोर सिक्सटी सिक्स गया है कट ऑफ, काफ़ी हाई गया है एज कंपेरिजन टू अगर आप धुबड़ी मेडिकल कॉलेज देखो फोर सिक्सटी वन गया है। उसके बाद नौगांव मेडिकल कॉलेज में गया है फोर फिफ्टी सेवन एंड कोकराझार में सबसे लोएस्ट आप देख सकते हो फोर फिफ्टी फोर। उसके बाद अगर हम एस टी प्लेन्स कैटेगरी की बात करें देन एस टी प्लेन्स में आप देख सकते हो जी GMCH का सबसे हमेशा हाईएस्ट जाता है। सो GMCH का फोर एटी टू, उसके बाद AMCH का फोर सिक्सटी फोर, उसके बाद जोरहाट का फोर फोर्टी फोर, उसके बाद आप देख सकते हो वन टू थ्री, उसके बाद SMCH का फोर ट्वेंटी फाइव, नहीं उसके बाद SMCH का नहीं, उसके बाद आप देख सकते हो it will be TMCH, surprisingly TMCH का लाइक फोर्थ गया है फोर थर्टी एट, उसके बाद SMCH का फोर ट्वेंटी फाइव मार्क्स, उसके बाद FAMCH का गया है four hundred and eleven marks and Lakhimpur का फोर हंड्रेड एंड थ्री, उसके बाद डिफू का थ्री नाइन्टी सिक्स, उसके बाद नालबाड़ी मेडिकल कॉलेज का three ninety four. So Nalbari medical college is kind of like preferred, आप देख सकते हो, आप नॉर्मल ट्रेंड ही देख सकते हो, प्रीफर्ड हो रहा है अभी राउंड वन में। एंड उसके बाद नौगांव मेडिकल कॉलेज थ्री एटी एट मार्क्स, उसके बाद धुबड़ी मेडिकल कॉलेज थ्री एटी सिक्स और उसके बाद लास्ट में कोकराझार मेडिकल कॉलेज थ्री एटी वन।
उसके बाद अगर हम बात करें एस टी हिल्स कैटेगरी के लिए, सो एस टी हिल्स कैटेगरी में आप देख सकते हो GMCH का 417 मार्क्स, 417 गया है। उसके बाद amch का 373, उसके बाद जोरहाट का 366, उसके बाद smch का 352, नहीं उसके बाद तेजपुर का, उसके बाद तेजपुर का गया है 352, 354 मार्क्स। उसके बाद smch का 352, उसके बाद बरपेटा का 336, उसके बाद एल एम सी एच का 320, नहीं उसके बाद एल एम सी एच नहीं, उसके उसके बाद डिफू का 333। सो ये वाला ट्रेंड जो है ना, ये डिपेंड, मतलब ये ज़्यादा मतलब क्लियर नहीं है, ये कुछ भी हो सकता है because it's it depends on the seats and the number of students S T hills का। सो डीफू के लिए 333, लखीमपुर के लिए 326, नौगांव के लिए 327, उसके बाद नालबाड़ी के लिए 319, उसके बाद धुबड़ी के लिए 315 और लास्ट कट ऑफ जो गया है Kokrajhar medical college 314 marks. So this is all about this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जल्दी जल्दी सब्सक्राइबर्स बढ़ाइए एंड टू के कर दीजिए। आप लोग में से बहुत लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो, पर प्लीज़ कर दीजिए, मोटिवेशन मिलता है and I keep making such videos. और भी कंटेंट आएगा, व्लॉग्स आएगा and I try to make some new content because definitely like कुछ और लाइक चीज़ें हम कर सकते हैं। डेफिनेटली आप सजेस्ट भी कर सकते हो कि क्या आपको इस चैनल में चाहिए एंड डेफिनेटली आप uh, मुझे लाइक आप लोगों का न्यू एक सेशन शुरू होने वाला है फर्स्ट सितंबर से, आप लोगों का MBBS का क्लासेस शुरू हो जाएगा। एंड वेरी इंपॉर्टेंट डेट्स ये है कि लाइक सेवन्थ एंड एट्थ अगस्त को आप लोगों का Round 1 का जो कॉलेज में एडमिशन है वो है। सो आपको कॉलेज में सारे डॉक्यूमेंट्स और मनी लेके आना होगा एंड आपको एडमिशन करवाना होगा। पूरा एक लंबा प्रोसेस होता है, लेकिन हो जाएगा जो भी है। आपको लोग आप you have already pass the main steps and you have you are doing the like जो लास्ट के स्टेप बचे हैं वही करने हैं। थोड़ा और मेहनत है पर हो जाएगा। उसके बाद you you will enter the medical college और उसके बाद ये एक पूरी नई दुनिया है। We will discuss about it, will talk about it, will have many things, many content about it, will have many like आप बोल सकते हो बहुत कुछ हम करने वाले हैं इसके बारे में। So you are free to give me more ideas and अगर लाइक डेफिनेटली आप दीजिए मुझे। एंड uh, उसके बाद you can also like follow me on Insta. कोई भी क्वेरी हो you can ask me at the rate Jahbaz Tawfiq and ये इंस्टा का है एंड Telegram Channel भी सेम है, आप बोल सकते हो Jahbaz Tawfiq, और जो लिंक है it is at the rate Jahbaz Tawfiq, same ही है। सो, सारे लाइक सोशल मीडिया हैंडल्स में मेरा नाम ऑलमोस्ट सेम ही है, it's always Jahbaz Tawfiq. So this is all about this video. Thank you and have a great day.